गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to your own class. यहाँ पर हम देख रहे हैं पाँच का पहाड़ा लिखा हुआ है। पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच छत्तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच अठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस और पाँच दहा में पचास। अब हमें यहाँ भाग देना है पाँच से छः सौ पचास में, तीन अंक की संख्या। हम क्या करेंगे, पाँच का पहाड़ा हम ऐसे पढ़ेंगे कि छः आए या छः से कम आए। तो हमने देखा कि पाँच का पहाड़ा हम एक बार पढ़ेंगे तो पाँच आता है, तो हम पाँच एक कम पाँच यहाँ पर लिख दिए। अब इसको घटा देंगे हम, छः में से पाँच चला गया पूरा तो एक आया यहाँ पे, एक बचा। अब ये जो दहाई है इसको हम नीचे उतारेंगे, मतलब ये अब हो गया पंद्रह। तो अब हमें पाँच का पहाड़ा ऐसे पढ़ना है कि पंद्रह आए। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पाँच तिहाई पंद्रह आता है। तो अब ये जो पाँच का पहाड़ा हमने जो तीन बार पढ़ा, इस तीन को हम यहाँ पर लिखेंगे और पंद्रह जो हमको मिला वो पूरा पंद्रह के नीचे पंद्रह आ जाएगा। अब हम इसको घटा देंगे फिर से, तो जीरो हो गया, जीरो हो गया। अब यहाँ ज़ीरो देखकर कई लोग समझते हैं कि भाग ख़त्म हो गया, बिल्कुल नहीं। अब ये तीसरा अंक जो है इसको इसके बगल में उतारना है। अब हमें पाँच का पहाड़ा ऐसे पढ़ना है कि शून्य आए, तो पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ने पे पाँच आता है, हम इसलिए पाँच का पहाड़ा ज़ीरो बार पढ़ेंगे। तो पाँच का पहाड़ा हम यहाँ ज़ीरो बार पढ़े, आंसर हमारा आया ज़ीरो। अब इसको घटाइए, अब जाके ये आपका सवाल पूरा हुआ भाग का। तो 650 को अगर हम पाँच लोगों में डिवाइड करें, 650 रुपये हो या बुक्स हो, तो जैसे 650 रुपये है, पाँच लोगों को देना है तो हर एक को कितना मिल जाएगा, 130, 130, 130। तो इस तरह से ये बंटवारा हो गया, भाग अर्थात बंटवारा। दूसरा सवाल है हमारा, पाँच से ही भाग देना है आठ सौ तिरपन में, तो हम क्या करेंगे, सैकड़े से ही हमेशा शुरुआत करेंगे। पाँच का पहाड़ा में ऐसे पढ़ना है कि आठ आए या आठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो पाँच एक कम ही लेंगे हम, क्योंकि पाँच दूनी दस हो जाता है। तो हम पाँच एक कम पाँच लिए, मतलब आठ सौ में से पाँच सौ चला गया हमारा। तो अब हम यहाँ पे तीन सौ हमारे पास बचा, ये हम बांट रहे हैं। अब यहाँ पर हम पाँच को तुरंत उतार लेंगे। अब पैंतीस हो गया। हम यहाँ पे देखते हैं कि पाँच के पहाड़े में पाँच सते पैंतीस आ रहा है, तो हम इस सात को यहाँ पर लिखेंगे और पाँच सते पैंतीस हमको पूरा मिल गया तो हम उसको यहाँ लिख देंगे और अब इसको हम घटा देंगे।
तो पाँच में से पाँच गए ज़ीरो, तीन में से तीन गए ज़ीरो। अभी हमारा भाग ख़त्म नहीं हुआ। अब ये जो इकाई का अंक है इसको इसके बगल में उतारना है। अब पाँच का पहाड़ा में ऐसे पढ़ना है कि तीन आए। अब पाँच का पहाड़ा शुरू ही होता है पाँच एक कम पाँच से, तो इससे कम तो पाँच के पहाड़े में नहीं आएगा, तो इससे कम क्या है? शून्य है, इसलिए हम शून्य बार पढ़ेंगे। तो पाँच का पहाड़ा हम शून्य बार पढ़ लिए, तो यहाँ पर तीन से कम आया शून्य। तो ये हो गया हमारा आंसर। तीन शेषफल बचा, तीन में से शून्य हमने घटाया तो तीन ही रह गया। तो ये हमारा शेषफल है, इसको हम कहते हैं शेषफल, इसको कहते हैं हम भागफल। ये जो बड़ी सबसे संख्या होती है इसको हम कहते हैं भाज्य, और जिससे हम भाग देते हैं इसको हम कहते हैं भाजक। Thanks for watching.